हेलो दोस्तों तो जैसा आप सभी लोगों को पता है कि जो आपके पाँचवें सेमेस्टर के पेपर हैं, वो पोस्टपोन कर दिए गए हैं। वो अब आप लोगों के पंद्रह मार्च से होने हैं, ये आप सभी लोगों को पता है। तो लेकिन जो बचा हुआ समय है, इसमें क्या करना है? इसमें बी ने भी बता दिया है कि आपकी छठे सेमेस्टर की ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी। तो ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी तो इसी को देखते हुए हमने सोचा कि आपको छठे सेमेस्टर के सिलेबस से परिचित कराया जाए कि आपको क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। तो आप लोग ये वीडियो यहीं पर से मत छोड़िए कि ये देख कर के देख लिया कि आपके चार सब्जेक्ट हैं, स्क्रीनशॉट ले लिया और वीडियो छोड़ दिया। तो आप पूरा वीडियो देखिए, इसमें हम पूरी चीज़ डिस्कस करने वाले हैं कि आपको क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। ये देखिए, हमने एक पूरा पीडीएफ तैयार किया है आपके लिए कि आपको क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। तो सबसे पहला जो आपका सब्जेक्ट पढ़ना है, माइक्रोवेव इंजीनियरिंग माइक्रोवेव इंजीनियरिंग पढ़नी है। और सेकंड है आपका micro controller and embedded system और जो थर्ड है वायरलेस एंड मोबाइल कम्युनिकेशन और चौथा जो आपका इलेक्टिव आ जाता है, यानी ऑप्शनल में आ जाता है, इसमें आपको तीन सब्जेक्ट दिए जाएँगे कि आपको क्या पढ़ना है। तो चलिए देख लेते हैं ये तीन सब्जेक्ट आपके कौन से होंगे और ये किस हिसाब से आपके मार्क्स डिसाइड होंगे कि आपको किसमें कितने नंबर मिलने हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसमें ये समझ सकते हैं, सबसे पहले हमने एक इलेक्टिव सब्जेक्ट की बात की थी। जो इलेक्टिव सब्जेक्ट है, इलेक्टिव मतलब any one out of the following, control system, medical electronics और कंप्यूटर नेटवर्क। यानी एक कंट्रोल सिस्टम आपका सब्जेक्ट, ज़्यादातर कॉलेज में यही कंट्रोल सिस्टम ही पढ़ाया जाता है, लेकिन आप अपने कॉलेज से पता कर लीजिए या ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी तब आपको पता चल जाएगा। तो आप लोग कमेंट करके बताएँगे कि आपके कॉलेज में क्या पढ़ाया जाता है। और एक है मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, इसमें मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, फिर इसके बाद कंप्यूटर नेटवर्क। तो हम आगे भी डिस्कस करेंगे एक के बाद कि आपको क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है, इससे आपको क्या फ़ायदा होने वाला है और ये किस लिए पढ़ाया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अगर माइक्रोवेव इंजीनियरिंग की। माइक्रोवेव इंजीनियरिंग में एक वीक में चार पीरियड लेक्चर के और चार पीरियड प्रैक्टिकल के दिए जाएँगे। इसमें आपका जो इंटरनल असाइनमेंट होगा पचास नंबर इंटरनल होंगे और सौ नंबर आपके एक्सटर्नल होंगे। तो टोटल मिला के एक सौ पचास नंबर का आपका बनता है माइक्रोवेव इंजीनियरिंग में। फिर इसी तरह micro controller and embedded system की बात करें तो इसमें पचास नंबर आपके इंटरनल और सौ नंबर आपके एक्सटर्नल रहेंगे। इसी तरह 150 नंबर बनेंगे। और वायरलेस एंड मोबाइल कम्युनिकेशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें भी 50 नंबर और 100 नंबर हमारे एक्सटर्नल रहेंगे। और इलेक्टिव जो सब्जेक्ट होता है हमारा इसमें इसमें आपको तीन में से एक पढ़ने रहेंगे, हमने पहले बता ही दिया है। तो इलेक्टिव में आपका क्या रहेगा, इसमें 50 नंबर इंटरनल और 100 एक्सटर्नल रहेंगे। और जो आपका एक प्रोजेक्ट वर्क होगा, प्रोजेक्ट वर्क में 50 नंबर इंटरनल और 100 नंबर एक्सटर्नल यानी 150 नंबर इसमें भी आपके रहेंगे। और एस सी ए के आपके 30 नंबर जुड़ेंगे। तो टोटल मिला के आपको 780 नंबर का छठा सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम होने वाला है, जो छठा सेमेस्टर होगा उसमें आपको 780 नंबर मिलेंगे। तो आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जिससे आपको याद रहे कि आपको कौन सब्जेक्ट पढ़ना है और कौन सा कितने नंबर का है। तो आगे बात करते हैं माइक्रोवेव एंड रडार इंजीनियरिंग की, जो आपकी माइक्रोवेव और रडार इंजीनियरिंग आखिर क्यों पढ़ाई जाती है, इसके जो एक वीक में चार लेक्चर और चार प्रैक्टिकल रहेंगे। तो ये देखते हैं इसका रेशियोनल, यानी आपका इसका मेन उद्देश्य क्या है पढ़ाने का। तो this subjects includes an exposure to microwave engineering, यानी जो हमारे माइक्रोवेव इंजीनियरिंग का सब्जेक्ट है यह हमको परिचित कराता है माइक्रोवेव इंजीनियरिंग से और रडार सिस्टम और fibre optics and satellite communication से। ठीक है दोस्तों, in microwave industry job opportunities are available in the area of assembly, production, installation, repair and maintenance. तो इसमें ये चीज़ कहने की कोशिश की गई है कि माइक्रोवेव इंडस्ट्री में जॉब अपॉर्चुनिटीज यानी रोजगार के अवसर हैं, उपलब्ध हैं किस क्षेत्र में, असेंबली यानी उसको असेंबल करने में, जैसे आप मान लो सीपीयू है तो इसका एसएमपीएस, मदरबोर्ड और हार्ड डिस्क, ये सब चीज़ें अगर अलग-अलग पड़ी हैं तो इनको एक जगह पर सेट करना यानी उस सीपीयू के अंदर सेट करना, वही हमारी असेंबली होती है। और प्रोडक्शन यानी उस चीज़ का उत्पाद करना या प्रोडक्ट यानी उसका निर्माण करना। इंस्टॉलेशन, इंस्टॉलेशन देखिए दोस्तों, इंस्टॉलेशन और असेंबली दोनों अलग-अलग चीज़ हैं। दोस्तों असेंबली में क्या होता है, फाइनल प्रोडक्शन हो जाने के बाद जो भी चीज़ है उसको एक जगह पर सेट कर दिया जाता है और एक प्रोडक्ट फाइनल बन जाता है फिर असेंबली करके। इंस्टॉलेशन में क्या होता है, जैसे मान लो आपका सीसीटीवी कैमरा है, फाइनल बन गया, असेंबल हो गया, उसके बाद फिर उसका इंस्टॉलेशन होगा। इंस्टॉलेशन मतलब वो चीज़ एक जगह पर फिक्स कर दी जाएगी। एंड रिपेयर एंड मेंटेनेंस यानी जो माइक्रोवेव इंडस्ट्री में जो job opportunities are available in the area of assembly, production, installation, repair and maintenance, यानी रिपेयरिंग और मेंटेनेंस में भी जो रोजगार के अवसर उपलब्ध हैं। ऑफ माइक्रोवेव ट्रांसमीटर यानी माइक्रोवेव ट्रांसमीटर्स एंड रिसीवर्स, जो माइक्रोवेव ट्रांसमीटर्स हैं और रिसीवर्स हैं। The knowledge of radar system allows opportunities with civil and defence organisation dealing with aircraft and shipping. इसमें यह कहा गया है जो रडार सिस्टम का जो ज्ञान है आपको अलाउ करता है या अनुमति देता है opportunity with civil and defence, civil और डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन में डील करने में with aircraft and shipping. Fibre optics is the latest thrust area in communication with vast opportunities in the private sector. जो फाइबर ऑप्टिक्स है वो लेटेस्ट थ्रस्ट एरिया यानी बहुत तेज़ी से बढ़ता हुआ क्षेत्र है, कम्युनिकेशन विद वास्ट अपॉर्चुनिटी यानी बहुत ज़्यादा अवसर के साथ इन द प्राइवेट सेक्टर यानी प्राइवेट सेक्टर में फाइबर ऑप्टिक्स की जो है बहुत तेज़ी से बढ़ता हुआ ये हमारा क्षेत्र है। तो दोस्तों इसमें ये बताया गया कि माइक्रो एंड रडार इंजीनियरिंग आपको पढ़ाई क्यों जाती है। चलिए अब हम लोग समझते हैं micro controllers and embedded system, ये सब्जेक्ट आखिर हमें क्यों पढ़ाया जाता है, इसका रेशियोनल आखिर इसका औचित्य क्या है पढ़ाने का। तो the study of micro controllers in terms of architecture, Software and interfacing technique leads to the understanding of working of microcontroller and application of microcontroller in electronic industries. The study of microcontrollers in terms of architecture, यानी माइक्रो कंट्रोलर का अध्ययन उसके आर्किटेक्चर के टर्म्स में माइक्रो कंट्रोलर का अध्ययन। Software and interfacing techniques leads to the understanding of working of microcontrollers and applications of microcontrollers in electronic industries. जो उसकी इंटरफेसिंग होती है, आप लोगों ने मेमोरी इंटरफेसिंग पढ़ा होगा माइक्रो प्रोसेसर में, किस तरह उसकी इंटरफेसिंग होती है, जो इंटरफेसिंग टेक्निक्स होती हैं leads to the understanding of working of microcontroller, तो उनसे हम लोग समझ सकते हैं वर्किंग ऑफ माइक्रो कंट्रोलर्स, यानी उसकी कार्यप्रणाली कैसी है माइक्रो कंट्रोलर्स की, किस तरह माइक्रो कंट्रोलर काम करता है, and application of microcontroller in electronic industries, और उसके क्या उपयोग हैं इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज में माइक्रो कंट्रोलर के। Microcontroller is the heart of the programmable device. जो माइक्रो कंट्रोलर है वो हार्ट है प्रोग्रामेबल डिवाइस का, यानी जो भी प्रोग्रामेबल डिवाइस होती हैं माइक्रो कंट्रोलर उनका हार्ट है। हार्ट कैसे है? जैसे कि मान लो आपने ड्रोन देखा, अब जैसे ड्रोन उड़ता है, जो रिमोट से उसको कंट्रोल किया जा रहा है, यानी रिमोट में भी हमारा एक माइक्रो कंट्रोलर लगा है जो प्रोग्राम किया गया है, और ड्रोन में भी हमारा माइक्रो कंट्रोलर लगा है जो प्री प्रोग्राम है। यानी जो आप रिमोट से इनपुट देंगे उसको किस तरह प्रोसेस करना या ड्रोन में किस तरह से अप्लाई करना है वो माइक्रो कंट्रोलर ही डिसाइड करेगा। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि जो माइक्रो कंट्रोलर है वो हार्ट है हमारा प्रोग्रामेबल डिवाइस का। Embedded systems and microcontrollers have also assumed a great significance in the electronics and consumer good industries and a very vital field. यानी जो embedded system and microcontrollers है उसको हम कह सकते हैं जो हमारा great significance in the electronic and consumer good industry, यानी हम कह सकते हैं कि एम्बेडेड सिस्टम और माइक्रो कंट्रोलर्स को भी हम बहुत महत्वपूर्ण मान सकते हैं एक इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में, and a very vital field, और इसका बहुत बड़ा फील्ड हो चुका है। Students of electronics and related engineering branches often use microcontroller to introduce programmable controller in their projects. यानी ज़्यादातर स्टूडेंट भी इंजीनियरिंग ब्रांच के जो इलेक्ट्रॉनिक्स हैं या अदर रिलेटेड ब्रांच हैं वो माइक्रो कंट्रोलर्स का ही यूज करते हैं अपने प्रोजेक्ट में। Automation and fault finding in industry, यानी किसी भी इंडस्ट्री में ऑटोमेशन के लिए या उसमें फॉल्ट फाइंडिंग करने के लिए भी माइक्रो कंट्रोलर का यूज किया जाता है। The subject aim expose students to the embedded system besides giving them adequate knowledge of microcontrollers. इस सब्जेक्ट का देखो मेन उद्देश्य ये है कि स्टूडेंट्स को एम्बेडेड सिस्टम के अतिरिक्त उसको पर्याप्त नॉलेज देना माइक्रो कंट्रोलर के बारे में। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग wireless and mobile communication subject के बारे में बात करेंगे कि आखिर आप लोगों को ये सब्जेक्ट क्यों पढ़ाया जाता है। तो the wireless mobile communication technology though complex but is spreading at a very fast rate. जो वायरलेस मोबाइल कम्युनिकेशन की जो तकनीक है वो जटिल तो बहुत है, लेकिन ये बहुत तेज़ी से फैल रही है, प्रचलित हो रही है। People use more of mobile phones in comparison to landline phone. ज़्यादातर लोग लैंडलाइन फ़ोन की तुलना में मोबाइल फ़ोन का ही यूज कर रहे हैं। It is expected that within very short period, और यह जो है हमारा संभव हुआ है बहुत कम समय में, almost everybody will be using mobile communication. ज़्यादातर सभी लोग मोबाइल कम्युनिकेशंस का ही यूज करते हैं। Technology is also changing very fast. तकनीक जो है बहुत तेज़ी से बदल रही है। Therefore the student should know the function of wireless mobile system equipment to keep themselves abreast of the latest application of communication. जो तकनीक बहुत तेज़ी से बदल रही है, इसलिए छात्रों को यह भी जानना चाहिए मोबाइल फंक्शंस यानी वायरलेस मोबाइल फंक्शंस के क्या-क्या कार्य हैं, किस तरह काम करता है। यानी स्टूडेंट्स को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से बिल्कुल अपडेट रहना चाहिए, मोबाइल कम्युनिकेशन क्या होता है और ये किस तरह होता है। तो ये मेन उद्देश्य है हमारा इस सब्जेक्ट को पढ़ाने का। अब जो एक इलेक्टिव सब्जेक्ट है इसमें समझ लेते हैं थोड़ा-थोड़ा क्या चीज़ है। मान लो अगर आपके कॉलेज में कंट्रोल सिस्टम पढ़ाया जाता है तो कंट्रोल सिस्टम क्यों पढ़ाया जाता है, इसका मेन उद्देश्य क्या है। तो a diploma holder when employed in automation industries such as automated power stations will be required to know the basic of control system and process variable. यानी जब भी कोई डिप्लोमा होल्डर, जैसे कि आप लोग कभी भी एम्प्लॉय होते हैं एक ऑटोमेशन इंडस्ट्री में, तो आपको उसके कंट्रोल सिस्टम का और उसके प्रोसेस का पता होना चाहिए कि किस तरह क्या चीज़ होती है। Early automation system were mechanically in designed. जो पहले होते थे ऑटोमेशन सिस्टम हमारे मैकेनिकली डिजाइंड होते थे, यानी उसको आपको हाथ से खुद ही करना पड़ेगा, कितनी देर तक रोकना है, कितनी देर बाद किसी चीज़ को चालू करना है, तो आपको बार-बार करना पड़ता है। The timing and sequence being affected by gears and cams. जो उसकी टाइमिंग है और उसकी सीक्वेंसिंग है उसमें अफेक्ट होता था या वो प्रभावित होती थी इससे। Now these design concept were replaced by electrical drivers and are controlled by P I of P I D controllers. जो इस समय है ये डिज़ाइन हमारी जो इसका कॉन्सेप्ट है ये रिप्लेस किया जा चुका है, यानी परिवर्तित किया जा चुका है इलेक्ट्रिकल ड्राइवर से, ठीक है, इसी तरह माइक्रो कंट्रोलर से। यानी यह जो कॉन्सेप्ट है पुराना वाला यह अब रिप्लेस किया जा चुका है इलेक्ट्रिकल ड्राइवर्स और controlled by P I of P I D controller से। Diploma holders in industry are responsible to design, modify and troubleshoot such control circuit. जो डिप्लोमा होल्डर्स होते हैं इंडस्ट्री में, यानी रिस्पॉन्सिबल टू डिजाइन, यानी उनकी जिम्मेदारी होती है मॉडिफाई करना, यानी उसमें कुछ बदलाव करना, एंड ट्रबल शूट या उसमें कोई समस्या आ रही है तो उसका निवारण करना कंट्रोल सर्किट में। Looking at the industrial application of control system in the modern industry, this subject finds its usefulness in the present curriculum. यानी जो भी आपका मॉडर्न इंडस्ट्री में looking at the industrial application, जो आपके इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस को देखते हुए कंट्रोल सिस्टम के जो यह सब्जेक्ट्स है आपको इसमें फाइंड करोगे या this subjects find its usefulness in the present curriculum, यानी वर्तमान पाठ्यक्रम में बहुत ही उपयोगी चीज़ें आप इसमें प्राप्त कर पाओगे। ठीक है दोस्तों, अब मान लो अगर आपको मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ाई जाती है तो मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स क्यों पढ़ाई जाएगी? तो मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स आपको इसलिए पढ़ाई जाएगी कि जैसे कि कई सारे जो इक्विपमेंट हैं, मशीनें हैं, आजकल दोस्तों सभी मशीनें इलेक्ट्रॉनिक्स हो चुकी हैं। तो इसमें पढ़ते हैं थोड़ा, a large number of electronics equipments are being used in hospitals for patient care and diagnosis of carry out advanced surgeries, यानी बहुत भारी मात्रा में इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट्स का यूज हो रहा है अस्पतालों में। किसके लिए? पेशेंट्स की देखभाल के लिए, फॉर पेशेंट केयर, पेशेंट की देखभाल के लिए, एंड डायग्नोसिस और कैरी आउट एडवांस सर्जरीज, उनको ठीक करने में, उनका सुधार करने में और उनकी जो एडवांस आजकल की सर्जरी हो गई हैं उसमें भी बहुत भारी मात्रा में इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट का इस्तेमाल किया जा रहा है। This subjects will enable to students to learn the basic principle of different instrument used in medical science, यानी जो यह सब्जेक्ट है आप लोगों को उस लायक बनाएगा कि आप उसके बेसिक प्रिंसिपल और उसमें ये जान पाएंगे जो डिफरेंट टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स यूज होते हैं उसका बेसिक प्रिंसिपल क्या है मेडिकल साइंस में यूज होने वाले। ठीक है दोस्तों, मान लो अगर आपको कंप्यूटर नेटवर्क्स पढ़ाया जाता है तो कंप्यूटर नेटवर्क्स आपको क्यों पढ़ाया जाएगा? तो the future of computer technology is in computer network, जो भविष्य है कंप्यूटर तकनीक जो है कंप्यूटर नेटवर्क का भविष्य है। Global connectivity can be achieved through computer network, यानी दुनिया भर की जो कनेक्टिविटी है वो प्राप्त की जा सकती है कंप्यूटर नेटवर्क के द्वारा। A diploma holders in electronics and communication engineering should therefore understand the function of network, यानी एक जो भी डिप्लोमा होल्डर्स होता है उसको समझ होनी चाहिए एक कंप्यूटर नेटवर्क के फंक्शन की या कैसे हमारा काम करता है। Knowledge about hardware and software requirements of network is essential, software और हार्डवेयर रिक्वायरमेंट्स की जानकारी भी अनिवार्य है। तो दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर हुआ है, लेकिन इसमें आप लोगों को समझने के लिए मिला है कि इसमें आपको क्या सब्जेक्ट आखिर क्यों पढ़ना है, जिसमें आप अच्छी तरह से आने वाले अपने दिनों को अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं और पढ़ाई करके अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।